फ्रेंड्स, आज मैं आपको whatsapp new policy के बारे में बताने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स, इस पॉलिसी के अंतर्गत आपके मोबाइल के व्हाट्सएप डेटा को किसी थर्ड पार्टी के साथ, यानी जैसे ट्विटर, फेसबुक के साथ शेयर किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि इस प्रकार के व्हाट्सएप न्यू पॉलिसीज़ के द्वारा आपके मोबाइल डेटा की प्राइवेसी और सिक्योरिटी समाप्त हो जाएगी, कोई भी इसको यूज़ कर सकता है, उसको देख सकता है। तो फ्रेंड्स, इसी के बारे में आज आपको बताऊंगा कि आपका डेटा किस प्रकार सेफ किया जा सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपने देखा होगा कि जब हम किसी को व्हाट्सएप मैसेज करते हैं तो वह मैसेज आपके फ्रेंड के पास सीधा नहीं जाता। वो मैसेज जो होता है, आप जैसे इस मैसेज को सेंड करते हैं तो सबसे पहले सर्वर के पास जाता है और सर्वर के बाद आपके फ्रेंड को ट्रांसफ़र किया जाता है। डायरेक्ट मैसेज वो नहीं आता। तो व्हाट्सएप पे आप पहले भी जो मैसेज सेंड कर रहे थे, रिसीव कर रहे थे, या कोई मैसेज या कोई इमेजेस को अपलोड कर रहे थे, वो सीधा सर्वर पे ही जाती थी पहले भी, और उसके बाद कहाँ जाती थी? आपके फ्रेंड के पास जाती थी। कभी भी किसी मैसेज को सेंड किया जाता है या व्हाट्सएप के द्वारा कोई मैसेज सेंड किया जाता है तो सबसे पहले वो सर्वर पर जाता है। सर्वर पर जाने के बाद वो क्या करता है, डायरेक्ट आपके फ्रेंड के पास जाएगा। फ्रेंड भी अगर मैसेज करेगा तो वो पहले सर्वर पर आएगा, फिर आपके पास आएगा। तो जो आपका डेटा है वो सर्वर पर पहले से ही ऑलरेडी पड़ा हुआ है। ये नहीं है आप सोचो कि आपने मैसेज आपके मोबाइल में पड़े हुए हैं, आपका जो मोबाइल डेटा है वो सर्वर पर भी पड़ा हुआ है। ये नहीं है कि आप सोचते हो कि नई पॉलिसीज़ आ गई तो इसका मतलब ये है कि आपका डेटा हैक हो जाएगा, कुछ हो जाएगा। तो सर्वर के पास तो ऑलरेडी वो पड़ा है, वो चाहे तो अपने डेटा को शेयर, आपके डेटा को शेयर कर सकता है, अगर वो चाहे तो नहीं कर सकता। अगर आप उसे परमिशन देखो, तो अगर परमिशन नहीं भी देते तो भी आपका डेटा सर्वर पर पड़ा है, तो वो चाहता है डेटा शेयर कर सकता है। तो परमिशन देने का मतलब यह है कि न्यू पॉलिसीज़ के अंतर्गत क्या होगा कि जो फेसबुक और ट्विटर हैं उसके इंटीग्रेशन का, यानी व्हाट्सएप के साथ उसका इंटीग्रेशन पॉसिबल हो जाएगा, जिससे क्या है कि हम जो वो कंपनी, जो व्हाट्सएप कंपनी है, वो अपने डेटा को डायरेक्ट आपके डेटा को किसी को भी डायरेक्टली शेयर कर सकती है। That is the particular, that is the legal purpose. ये लीगल पर्पज से किया जा रहा है। क्यों किसी में आपकी परमिशन दे दी गई है कंपनी, तो डायरेक्ट भी आपके डेटा को कहीं पर भी फर्स्ट फेसबुक या ट्विटर पर शेयर कर सकती है। अगर कंपनी, अगर आप चाहते हो कि इस पॉलिसीज़ को मैं नहीं एक्सेप्ट करता, अगर एक्सेप्ट नहीं करोगे तो व्हाट्सअप आपका बंद हो जाएगा। क्यों बंद हो जाएगा? क्योंकि इसमें अंदर वो ग्रांट मांग रहा है। आप बिना देखो, जो आप व्हाट्सअप यूज़ करो इसको कोई पे भी नहीं करते, कुछ नहीं कर रहे अपने, क्योंकि अपने फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर रहे हैं। लेकिन कंपनी को जो एक्सपेंस पड़ता है, खर्चा पड़ता है, तो कैसे करेगी? तो कंपनी क्या करेगी, आपके डेटा को शेयर करेगी, उसके द्वारा जो एडवर्टाइजमेंट उसको मिलेंगी, उसकी जो इनकम होगी, उससे क्या है कि व्हाट्सअप के न्यू फीचर को एक्सटेंड किया जा सकेगा।
फ्रेंड्स, जब भी आप अपने मोबाइल से व्हाट्सएप मैसेज को सेंड या रिसीव करते हैं, तब सर्वर के द्वारा आपके मोबाइल के आईपी एड्रेस को डिटेक्ट किया जाता है। अगर सर्वर के पास आईपी एड्रेस होगा तभी आपकी इन्फॉर्मेशन को वो गेन कर सकता है। तो हमें आईपी एड्रेस तो पहले से ही शेयर करना पड़ता है। अगर आप मोबाइल लेंगे, अगर आपने अपना आईपी एड्रेस शेयर नहीं किया हुआ है तो आप अपनी कम्युनिकेशन ही नहीं कर सकते, क्योंकि बिना आईपी एड्रेस के किसी को भी डिटेक्ट नहीं किया जा सकता। हर मोबाइल का एक आईपी एड्रेस होता है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन होता है, जिसके बेस पे सर्वर क्या करता है, आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट करता है। आप चाहो कि आपका डेटा सिक्योर है, सिक्योर तो वैसे भी नहीं हो सकता, क्योंकि सर्वर के ऊपर जो डेटा पड़ा होता है, कंपनी चाहे तो उसे कहीं पर भी शेयर कर सकती है। आपकी परमिशन देने या नहीं देने की कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप ग्रांट दोगे तो वो लीगली हो जाएगा, अगर ग्रांट नहीं दोगे तो इलीगल हो जाएगा। तो इसलिए कंपनी क्या कर रही है, आपके डेटा को फेसबुक या ट्विटर पर शेयर करेगी, तो इसलिए आपकी लीगल ग्रांट ले रही है ताकि कोई प्रकार की किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ तक कि व्हाट्सएप को भी अपग्रेड किया जा सकेगा, और यहाँ तक कि फेसबुक और ट्विटर जो है उसके साथ भी इंटीग्रेशन करना पॉसिबल हो जाएगा। फ्रेंड्स, व्हाट्सएप की न्यू पॉलिसी को एक्सेप्ट करके ही व्हाट्सएप को जारी रखा जा सकता है। यदि आप चाहते हैं कि मैं इस पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, अगर आपके पास कोई अल्टरनेट है तब तो आप इसकी पॉलिसी को एक्सेप्ट ना करें। अगर आपके पास कोई अल्टरनेट नहीं है तब आपको इसको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। फ्रेंड्स, यदि आप अपने मोबाइल डेटा को ज़्यादा सिक्योर रखना चाहते हैं तो इस सिचुएशन में जो आपका बैंक अकाउंट नंबर है, आपका credit card debit card number है, या आपकी कोई पैन नंबर है, आपका कोई आधार कार्ड नंबर है, आपकी पिन नंबर है, इस या कोई और भी आपका इम्पोर्टेंट डेटा है, तो आप उसको व्हाट्सअप व्हाट्सऐप के थ्रू ना सेंड करके किसी अन्य ऐप के द्वारा या पर्टिकुलर मैसेज के द्वारा सेंड कर सकते हैं और अपने डेटा को सिक्योर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो डेटा सेंड किया जाता है इंक्रिप्शन मोड के अंदर होता है, यानी कोई भी इसके डेटा को देख नहीं सकता, सिर्फ जिसके पास आप सेंड करेंगे सिर्फ वही देख पाएगा। फ्रेंड्स, यदि आज वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को शेयर लाइक करें ताकि आपको व्हाट्सएप न्यू पॉलिसीज़ के बारे में पता चल सके। Thanks for watching my YouTube video from WAS SGNR.